लोगों ने समझाना है, गाइड करना है अच्छे तरीके से। आप सपोज करें आप एनाटॉमी के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, साइंटिस्ट हैं, मैं स्ट्रक्चर बनाऊंगा, आप कहेंगे सर आपने हमें ये राइट व्यू, ये ट्रांसवर्स, ये डायसेक्ट करके दिखाया है, अगर नहीं बता सके तो मैं बताऊंगा, ठीक है। तो खोपड़ी को यूज करना है भाई, बाय यूजिंग your खोपड़ी मुझे आंसर देने हैं। सुने भाई, ये तो समझ गए होंगे कि मैं क्या बना रहा हूं। ये, ये ब्लास्टूला, ये ब्लास्टूला। अब ब्लास्टूला ये कहां पर पड़ा है? ये ब्लास्टूला पड़ा है एग का यॉक। तो मैंने कौन से एग का पार्ट, एग का पार्ट बनाया है? एग का कौन सा पार्ट? यॉक। अब यॉक के बाहर कौन सी मेम्ब्रेन होती है? विटलाइन। छोड़ दें भाई, उसको मैंने नहीं बनाया। एग वाइट भी नहीं बनाया। अब, अब जर्माइनल डिस्क यॉक के ठीक ऊपर है, ठीक ऊपर है। तो क्या अगर मैं इसको दो डायरेक्शन में कट करूं, अगर मैं ऐसे कट करता हूं तो ये व्यू आपको ऐसे दिखेगा। तो ऊपर वाली लेयर को क्या कहेंगे? एपीब्लास्ट, और जो नीचे अपीयर होगी उसे हाइपोब्लास्ट। और अगर, और अगर, और अगर मैं कट कैसे करूं? ऐसे कट करूं, ऐसे कट करूं, ऐसे कट करूं, तो आप तो सीधी बात कहेंगे सर ये एपीब्लास्ट है और ये हाइपोब्लास्ट है, फिर तो मसला है ही नहीं। ठीक हो गया ना भाई, समझ आ रही है? अभी सुने, अभी मैं पढ़ाने वाला हूं कि अभी मैं पढ़ाने वाला हूं कि जो ब्लास्टूला की लेयर्स हैं कौन सी, एक हाइपोब्लास्ट और दूसरी एपीब्लास्ट। सुने भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, एपीब्लास्ट से एंडोडर्म बनेगी। क्या बनेगी? एंडोडर्म बनेगी एपीब्लास्ट से, ठीक है, एपीब्लास्ट से एंडोडर्म बनेगी और एपीब्लास्ट से एंडोडर्म बनेगी हाइपोडर्मिस के, हाइपोब्लास्ट के साथ, फिर बनेगी मीजोडर्म, फिर बनेगी, तीनों के तीनों लेयर किससे बनेंगे? ये टॉपिक है आज का मोस्ट टेक्निकल टॉपिक है। हाइपोब्लास्ट क्या करेगी? हाइपोब्लास्ट इसको डिवीजन करवाएगी।
मैसेज देगी, बताएगी अब टाइम हो गया है, पहले बनाओ कौन सी, फिर बनाओ कौन सी, फिर जो एपीब्लास्ट बचेगी उसको नाम देंगे। ये तो पता है ना, ये तो बच्चों को भी पता है, आगे चल के कंफर्म भी करेंगे कि एंडोडर्म से गट बनता है, ठीक है, एलिमेंट्री केनाल, और जो मीजोडर्म है उससे बॉडी की कैविटी बनती है, ठीक है, और गट की वाल भी बनती है और बॉडी की वाल का भी थोड़ा ऐसा होता है, है ना पता। एनिमल किंगडम जिसने नहीं पढ़ा तो वहां पे ये सीख जाएंगे कॉन्सेप्ट। एक्टोडर्म से आपकी बनती है बाहर वाले पोर्शन स्किन और आपका खोपड़ी वाला CNS, brain and spinal cord, ectoderm से, और माउथ की जस्ट ओपनिंग, नाक का कान का बाहर वाला पोर्शन, यानी नाक की नोस्ट्रिल और कान का बाहर वाला हिस्सा, बॉडी पे जो भी सारी बाहर ओपनिंग्स हैं, जो भी ओपनिंग्स हैं वो ओपनिंग्स एक्टोडर्म बाहर है ना, स्किन भी बाहर है ना एक्टोडर्म से। ओनली ये चीजें याद रखनी है कि ये खोपड़ी जो है ये भी एक्टोडर्म से बनती है। तो ये आज का जो टॉपिक है वो ये समझना है कि इस ये कौन सी लेयर है जिसको मैं अभी येलो ब्लैक कलर दे रहा हूं, इस एपीब्लास्ट से कैसे कैसे आके यहां पे ये मैं ब्लू कलर से बना रहा हूं हाइपोडर्मिस के ऊपर एंडोडर्म कैसे बनेगी, फिर बीच में मीजोडर्म कैसे बनेगी, जो बचेगी उसको एक्टोडर्म कैसे कहेंगे, और ये सारे का सारा प्रोसेस कैसे होता है। मूविंग टू डिटेल नाउ, ये ओवरव्यू था, ओवरव्यू याद रखना है। एपिडर्म से पहले एंडोडर्म, फिर मीजोडर्म, फिर एक्टोडर्म। चलो भाई, फिर ब्रेन के बनने को पढ़ेंगे न्यूरोलेशन, है ना। मीजोडर्म से बॉडी कैविटी बनेगी। अब अच्छा, इन तीनों लेयर से ऑर्गन बनेंगे, तीनों से क्या बनेंगे, तो उस ऑर्गन के बनने को सारे को ऑर्गेनोजेनेसिस कहेंगे। ठीक हो गया ना। चलो moving to detail now, moving to detail now. अब बताएं मुझे कमेंट में कि ये मैं वाइट कलर से कौन सी लेयर बना रहा हूं ब्लास्ट्यूला की, कौन सी है? एपीब्लास्ट। अच्छा, अगर मैं इसको ऐसे करूं, अगर इसको मैं सीधा रखूं पहले, अगर इसको मैं ऐसा सीधा रखूं, कहां से टुकड़ा लिया है, टुकड़ा कहां से लिया है? ये वाला, ये वाला टुकड़ा हमने लिया है यहां से, ठीक है, यहां से लिया है। चलो, तो ये बड़ा करके बनाया हमने, इसको नाम दे रहा हूं मैं क्या, एपी ब्लास्ट। और नीचे कौन सी लेयर है भाई? ग्रीन कलर से मैं ये यहां पे बना रहा हूं हाइपोब्लास्ट, ये हाइपोब्लास्ट हो गई।
नाम दे रहा हूं इसको हाइपोब्लास्ट। यहां पे क्या होगा? यॉक। ओके ओके, ये ऐसे होगी कंप्लीट, है ना, एक टुकड़ा बनाया है। अच्छा सुने सुने, क्या ये जो मैंने आपको दिखाया है व्यू, ये ऐसे व्यू आपको दिखाया है, है ना, ऐसा व्यू, क्या ये जो एपीब्लास्ट है ये पीछे नहीं होगी? होगी। तो बुक में ऐसी शक्ल बनी हुई है, इसकी जो शक्ल है वो ऐसी बनी हुई है, और इसका मतलब है कि ये इसका सरफेस है पीछे वाला। आपको दिख रहा है ये व्यू, ये जो व्यू है ये लाइन है, ये फ्रंट व्यू। अगर मैं आपको ऐसा करके दिखाऊं तो ये आप इसकी जो डोर्सल साइड है ये आपको नजर आएगी। तो ये कौन सी साइड है? डोर्सल साइड, ठीक है। और बीच में देखेंगे तो ये बीच में स्पेस है, ठीक हो गया ना भाई। इन चीजों को समझना है, ये चीजें नहीं समझेंगे तो कॉन्सेप्ट समझ नहीं आएगा कि ये बीच में क्या है। नाम तो बताएं स्पेस का, ब्लास्टुला की स्पेस, ब्लास्टो सील। अच्छा ये, ये कौन सी स्पेस है, ये लेयर है? हाइपोडर्म। ये पीछे होगी कि नहीं होगी? ये होगी, बाल की तरह है ना, दो पर्दे, एक ये पर्दा एक वो पर्दा है। चलो भाई सुने, अभी अभी ब्लास्टुला बनने जा रहा है, मतलब दो लेयर बनने जा रही हैं, तीनों की तीनों कौन से लेयर से बनेगी? पहले कौन सी बनेगी? एंडो। चलो स्टार्ट, स्टार्ट नाउ। मैसेज कौन देगा? हाइपोब्लास्ट का पहला पहला काम मैसेज देना। तो एपीब्लास्ट, एपीब्लास्ट के ठीक सेंटर के सेल्स को मैसेज देना, काम करो भाई। और फिर इस मैसेज को पूरे एपीब्लास्ट में फैलाना is the function of message for what? Division. Message for भाई डिवीजन करेंगे तो सेल बनेंगे, तो सेल माइग्रेट करके मूव करके यहाँ पे एंडोडर्म मीजोडर्म बनाएंगे ना। सेल के अलावा मीजो और एंडो कैसे बनेगी? तो एपी कैसे एंडो और मीजो बनाएगी? By the process of division. तो ये मैसेज किसके लिए है? इसको डिवाइड करने के लिए। डिवाइड करके जो सेल बनेंगे वो आके बनाएंगे पहले एंडो फिर मीजो। चलो भाई, इसका मतलब ये हुआ इसमें जो सेल डिवाइड होंगे वो इसको इससे टूट के आएंगे।
टूट के आएंगे, नया अपना मकान बनाएंगे जिसको नाम देंगे एंडोडर्म। फिर, फिर दूसरी मर्तबा टूट के आएंगे, उनसे थोड़ी स्पेस करके फिर अपना एरिया बनाएंगे, लेयर बनाएंगे जिनको हम नाम देंगे मीजोडर्म। जो ईमानदार सेल्स बच गए एपीब्लास्ट के, मीजोडर्म बनने के बाद उन्होंने तय कर लिया हमें माइग्रेशन नहीं करनी, हमें एपीब्लास्ट को नहीं छोड़ना, तो उनको नाम दे देंगे क्या? प्रोमोटिव नाम। कौन सा? आप अभी एपीब्लास्ट नहीं है, अभी आप क्या हैं? अभी एक्टोडर्म है, एक्टोडर्म है। चलो भाई, ये जो मैंने जो बात बताई है ना, बड़ी लाखों रुपयों की बात है ये, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्योंकि हाँ कौन सस्ता है ना। चलो भाई मूविंग टू आगे, अभी आप बताते जाएंगे। सुने सुने भाई, देखें इन सब सेल्स ने क्या किया, स्टार्ट क्या की इन्होंने, सबने डिवीजन की। तो सुने, अगर डिवीजन करके ये ऐसे यहाँ पे सेंटर की ओर माइग्रेट करते आए, माइग्रेट करते आए टुवर्ड्स द सेंटर, और माइग्रेशन बहुत सारी हो, बहुत सारी हो कहाँ पे? पीछे पीछे। ये मैंने एरो ज्यादा बनाए, यहाँ पे ज्यादा माइग्रेशन हुई है, है ना। तो भाई किस्सा कुछ यूं बना कि यहाँ पे एक लेयर बन गई, एक लेयर बन गई पतली सी, पतली सी। कैसी लेयर बन गई? ऐसे बीच में दरार बन गई, लाइन बन गई। क्यों? अगर आप किसी चीज को काटेंगे तो स्पेस बन जाएगी ना बीच में, तो यहाँ पे काटने से स्पेस नहीं बनी, यहाँ पे सेल ने डिवाइड करके बाहर वाले सेल ने माइग्रेट किया है सेंटर की ओर। जब सेंटर की ओर माइग्रेट किया है तो सेंटर पर वजन बढ़ गया है, है ना। एपीब्लास्ट सेंटर से मोटी हो गई है। ओके, क्यों मोटी हुई है? सेल भी डिवाइड हुए और बाहर से भी आए, तो मोटी हो जाएगी तो वजन पड़ेगा तो ऊपर उड़ेगी क्या? नीचे, टुवर्ड्स द हाइपोब्लास्ट यॉक, सही है यॉक, बुक में ऐसे लिखा हो टुवर्ड्स द यॉक, हाइपोब्लास्ट भी कह सकते हैं। तो ये नीचे आएगी और एक दरार बनाएगी, इस दरार को कहेंगे प्रिमिटिव स्ट्रीक। इस दरार के बनने को, दरार क्यों बनी है? डिवीजन से। इस दरार को मैंने क्या नाम दिया भाई, गौर से सुने, प्रिमिटिव गली, प्रिमिटिव स्ट्रीक भाई, ठीक है। और सुने, जब पी आप, आपको मैंने यूं करके दिखाया एपीब्लास्ट को, तो आपने कहा सर ये तो प्रिमिटिव स्ट्रीक बनी है, पीछे से तो बड़ा एक सरफेस है जो मोटा बन गया है, बड़ा सरफेस है जो मोटा हुआ है। तो भाई पीछे से एक बड़ा सरफेस है वो भी मोटा हुआ है, उसने भी मतलब जो सेल अरेंज हुए हैं वो फ्रंट से कम अरेंज हुए हैं और पीछे से ज़्यादा आके इकट्ठे हुए हैं, तो ये मोटा सा स्ट्रक्चर बन गया है और ये पतला सा स्ट्रक्चर बन गया है। पतले से स्ट्रक्चर को हमने कहा प्रिमिटिव स्ट्रीक, मतलब यहाँ से यहाँ तक, और इसको कहेंगे हेंसन नोट, हेंसन नोट या प्रिमिटिव नोट, या प्रिमिटिव नोट। सुने भाई, सुने, किस्सा क्या था? ऊपर वाले सेल डिवाइड करके माइग्रेट करके नीचे आएंगे, तो वही तो तैयारी तो कर रहे हैं, वजन बढ़ाया है ना एपीब्लास्ट का, तो आगे क्या होगा? और वजन बढ़ेगा, और वजन बढ़ेगा तो जो प्रिमिटिव स्ट्रीक हल्की सी दरार है ये, ये नीचे जाने लगेगी, बड़ी दरार पड़ जाएगी। जब बड़ी दरार पड़ जाएगी तो इसको नाम और देंगे, इसको अब कहेंगे ये बड़ा खड्डा हो गया है, और खड्डे को कहेंगे प्रिमिटिव ग्रूव। प्रिमिटिव, अच्छा प्रिमिटिव ग्रूव पहले बनेगा या प्रिमिटिव स्ट्रीक? पतली सी गली बनेगी, फिर बड़ा खड्डा बनेगा। सिंपल चीज है। ये मसला क्या है, क्यों हो रहा है ऐसा? बुक ते सम्झ में न ईंदो जेसि ताईं मां अहिड़े न ठाहींदुमि हथ सां। बुक ते न ईंदो सम्झ में, कुझु बि सम्झ में न ईंदो। बुक ते सत स्टेजिस गॾे लिखियल आहिनि, मूंखे सम्झो न आहे बुक तां हीअं हूअं करे जान छॾायां। मां मां हथ ते तव्हांखे पढ़ाईंदुमि, तव्हांखे हिकु हिकु शइ ठाहींदो वेंदुमि, पोइ तव्हांखे बुक ॾेखारींदुमि त तव्हांखे ॻाल्हियूं सम्झ में ईंदियूं। जेका शइ मां ॿुधाईंदो वञा थो उन टाइम उहा शइ सिखो। मां सॼियूं शयूं वरी रिपीट कंदुमि, वरी रिपीट कंदुमि, वरी रिपीट कंदुमि, पंज सौ दफ़ा मां ॻाल्हि रिपीट करे पोइ हे चैप्टर पूरो कंदुमि। हे चैप्टर ईअं पूरो न थींदो, हे मां पहिरें स्टार्ट में हलां थो, सुभाणे शुरू कंदुमि, सॼो हिनखे रिपीट करे वेंदुमि। ठीकु आहे, अॼु जेको पढ़ी सघियोसीं, मां पक आहे अॼु सभिनी खे सम्झ में न ईंदो सॼो, पर जेको अचे शुक्र कयो, ठीकु आहे, परेशान न थियो। मां चवां थो त सॼो हाणे जो हाणे रटो हणी मूंखे ॿुधायो। हाफ़िज़ न आहे थियणो, रटो न आहे हणणो, बसि सम्झणो आहे त थियो छा। जेका शइ सम्झ में न अचे इहो कीअं थियो उहो पुछिजो। सुने भाई, सुने भाई, मैंने आपको कौन से भी बड़ी प्यारी पॉइंट बताई कि भाई ये एपी ब्लास्ट आगे चल के क्या बनाएगी? एंडोडर्म, फिर मीजोडर्म, फिर जो बचेगी वो एपिडर्म कहेंगे। उसके बाद और उससे अच्छी पॉइंट बताई मैंने कि ये एपी ब्लास्ट कैसे माइग्रेट करके आएगी तो डिवाइड करेगी, ये मैसेज देगा। डिवाइड करेगी तो वो सेंटर पे सेल आएंगे, आएंगे तो वज़न बढ़ेगा, वज़न बढ़ेगा तो गली बनेगी पतली, जिसको हमने कहा प्रिमिटिव स्ट्रीक। प्रिमिटिव स्ट्रीक ये फ्रंट से बनी, पीछे से, इसके पीछे से यहाँ पर बड़ा एक नोड बना, उसको एंसन नोड का। प्रिमिटिव स्ट्रीक पतली सी गली बनी है और वो बड़ा मोटा सा स्ट्रक्चर है, उसका काम पता नहीं क्या है, मैंने पढ़ाया भी नहीं अभी तक। अभी तक तो मैंने प्रिमिटिव स्ट्रीक का भी काम नहीं बताया। इतना अंदाज़ा लग रहा है कि प्रिमिटिव स्ट्रीक से एंडोडर्म बनेगी, ये सेल नीचे गिरेंगे, नीचे गिरेंगे, है ना। हेंसन नोड से आगे चल के खोपड़ी बनेगी, देखना कि हेंसन नोड कैसे खोपड़ी बनाएगा, ब्रेन बनेगा। ब्रेन कब बनेगा? जब ऑर्गन बनेंगे ना, जब ऑर्गन बनेंगे उसमें ब्रेन भी बनेगा। तो पहले लेयर तो बन जाए, एंडो, मीजो और एक्टो, फिर सारे की सारी लेयर्स मिलके क्या करेंगी? ऑर्गन्स बनाएंगी। कौन से ऑर्गन? एंडो अपने ऑर्गन, एक्टो अपने ऑर्गन, मीजो अपने ऑर्गन। तो हेंसन नोड फिलहाल वेट करेगा, ठीक है। चलो भाई सुने, ये क्या है? प्रिमिटिव स्ट्रीक। जब ये बड़ी मोटी हो गई तो क्या कहा इसको हमने? देखें अभी इसको मैं मोटा कर रहा हूं, बड़ा कर रहा हूं कि ये जो प्रिमिटिव स्ट्रीक है, ये प्रिमिटिव स्ट्रीक ऐसे बन गई है, है ना, ऐसे बन गई है। अच्छा, ये यहां से नीचे है या सर ये, ये जो है ये कंटिन्यू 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 यहां तक जो है ये ऐसे नीचे है, कंटिन्यू खड्डा है ना हेंसन नोड तक। तो ये जो सारे का सारा अंदर खड्डा है बड़ा वाला, इसको हम कह रहे हैं अभी प्रिमिटिव ग्रूव बड़ा है। जब ये पतला था तो, तो पहले क्या बना? प्रिमिटिव स्ट्रीक और प्रिमिटिव हेंसन नोड या प्रिमिटिव नोड। प्रिमिटिव स्ट्रीक से ये दोनों साथ बने हैं ना, ये पीछे ये आगे, आगे वाली स्ट्रक्चर से क्या बना? प्रिमिटिव ग्रूव। कैसे बनेगा? ज्यादा डिवीजन, ज्यादा सेल आएंगे, ज्यादा वजन बढ़ेगा। जैसे ज्यादा बारिश होता है तो ज्यादा पानी आता है, यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है ना। तो ज्यादा सेल आएंगे, ज्यादा खड्डा बनेगा, ज्यादा खड्डा बनेगा तो बड़े खड्डे को क्या कहेंगे?
प्रिमिटिव ग्रूव। अभी मैं ये चीज रिपीट आज नहीं करूंगा प्रिमिटिव ग्रूव की। सुने सुने, अब ये जो सेल्स हैं ये लूज करके गिरने लगेंगे यहां से, ठीक है, वजन बढ़ गया ना, गिरने लगेंगे। जैसे गिरेंगे ये सेल कहां पे आके गिरेंगे? हाइपोब्लास्ट के नीचे क्या है? यॉक। तो जैसे हाइपोब्लास्ट पे गिरेंगे तो हाइपोब्लास्ट बेचारी भागती जाएगी। तो ये कौन से सेल है? मैं इनको कहूं माइग्रेटिंग सेल। कहां से माइग्रेट हो रहे हैं? एपीब्लास्ट से। कौन से स्ट्रक्चर से? ग्रूव से टुवर्ड्स यॉक, टुवर्ड हाइपोब्लास्ट आ रहे हैं और हाइपोब्लास्ट को क्या कर रहे हैं? भगा रहे हैं और ये अपना दबदबा जमा रहे हैं। ये गई हाइपोब्लास्ट, ये गई इधर हाइपोब्लास्ट, ये जगह ऑक्यूपाई कर ली किसने? प्रिमिटिव ग्रूव से माइग्रेट जो करके आए हैं उन सेल ने। तो इन माइग्रेटेड सेल जब अब सेटल हो गए, अंदर अंदर सेटल हुए हैं, तो इसको कौन सी लेयर कहेंगे आप? एंडोडर्म। अब बताएं एंडोडर्म कैसे बनी? अब अब रिपीट ये होगा कि एपीब्लास्ट के सेल ने हाइपोब्लास्ट के कहने पर डिवीजन स्टार्ट की, डिवीजन स्टार्ट करके एक प्रिमिटिव स्ट्रीक और पीछे पेंशन नोड बना और प्रिमिटिव स्ट्रीक से और डिवीजन हुई तो प्रिमिटिव ग्रूव बना, ग्रूव से सेल माइग्रेट करके टूट के टूट के आके कंबाइन हुए, अटैच हुए हाइपोब्लास्ट, हाइपोब्लास्ट को नॉकआउट किया, हाइपोब्लास्ट को भगा के वहां पे अपनी जगह ऑक्यूपाई कर ली। तो इन माइग्रेटेड सेटल्ड सेल्स को हमने कहा एंडोडर्म। थोड़ी देर बाद एंडोडर्म बनने के बाद फिर डिवीजन, फिर डिवीजन का रेशो बढ़ गया तो फिर ग्रूव जो है फिर सेल माइग्रेट करवाएगा। जब बोट में दस बंदे हो और बोट सिंक करने लगे और एक को गिराने से, दो को गिराने से बाकी आठ बच जाएं तो उनको धक्का देंगे ना हम। तो यहाँ पे भी वजन बढ़ रहा है तो सेल नीचे गिर रहे हैं, सेल नीचे गिर रहे हैं। अब एंडोडर्म बन गई, अब दूसरी लेयर यहाँ पे बन रही है बीच में। हाँ, दूसरी लेयर कौन सी बनेगी एंडोडर्म के बाद? बीच में मीजोडर्म। तो अब दूसरी लेयर ये बन गई है यहां पे, है ना, ये कौन सी लेयर बन गई? मीजोडर्म। हाँ, मीजोडर्म दो हिस्सों में बढ़ती है। मीजोडर्म एंडोडर्म की तरह एक ही लेयर नहीं होती। सुने भाई, मीजोडर्म के दो हिस्से बनते हैं, एक हिस्सा उधर, एक हिस्सा मतलब जो सेल माइग्रेट करके आए वो कितने पार्ट्स में सेपरेट हो गए? राइट एंड लेफ्ट। अब इनको नाम देंगे। अब ये राइट में भी तीन टुकड़े हैं और लेफ्ट में भी एक टुकड़े के अंदर तीन टुकड़े हैं। जस्ट नाम याद करना है, आगे इनका कंसेप्ट मैं बताऊंगा। सुने, ये कौन सी लेयर बन रही है? येलो वाली। अब इसका नाम है आखिरी वाला हाइपोमेयर, इसका नाम है बीच वाला मीजोमेयर, इसका नाम है पहले वाला एपीमेयर। तो ये तीनों के तीनों किसके पार्ट्स हैं? अब इसको नाम क्या देंगे? हाइपोमेयर, इसको मीजोमेयर और इसको ये right part of the mesoderm और ये राइट और ये left part of the mesoderm. सुने भाई, मीजोडर्म से क्या बनता है? बॉडी की कैविटी और कैविटी के ऑर्गन पेयर में डिवाइड हुई है ना, दोनों साइड के ऑर्गन बनाएंगे। आगे चल के ये फ्यूचर में देखेंगे। अभी मीजोडर्म तो बने, सुने सुने सुने, एपीमेयर, मीजोमेयर, हाइपोमेयर, तीन पार्ट हैं इसके पेयर के फॉर्म में, राइट लेफ्ट। एपीमेयर ये वाला भी वो वाला भी, मीजोमेयर देखिए फर्स्ट ईयर में पढ़ाई हुई है कि हार्ट कैसे बनती है। दो टाइप के सेल्स होते हैं, राइट ग्रुप जो है वो क्या बनाता है? एओर्टा, और लेफ्ट वाला हार्ट। कभी कभी गलती हो जाती है, सेल्स पेयर में होते हैं क्योंकि मीजोडर्म पेयर में बन रही है, तो ज़रूरी नहीं सारे के सारे बॉडी के ऑर्गन पेयर में बने, ये एक अलग डिबेट है। एक्सेप्शन पे सीधा जाके ना जाया करें, मेजॉरिटी को देखें। हार्ट का रीज़न है ना एक क्यों है, क्योंकि एक दो हार्ट जो बननी थी दूसरी हार्ट वो हार्ट नहीं बनी, वो एओर्टा बना है, तो वो सेल थे पेयर में, मगर दूसरी हार्ट की नीड नहीं है, एक ही बनी। तो according to the body function body arc, इसका मतलब ये नहीं है कि, अ, दो टाइप के सेल्स होंगे तो लाजमी है दो आर्गन बनेंगे। किडनी आपको गिफ्ट में मिली है एक, और लंग्स दो नीडेड हैं, दो हैं इसलिए। चलो छोड़ें, अभी मैं एक सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, मुझे बताएं, मुझे टॉपिक से भटका रहे हैं ना इधर उधर। कोई ऐसे बच्चे हैं जिनको ऐसी चीज़ें करने से जो खोपड़ी है उनकी वो घूम जाएगी, तो इसलिए मैं नहीं भटकना चाह रहा, टॉपिक पे रहना चाह रहा हूँ, मगर आप बीच में ऐसी चीज़ ऊट पटांग पूछ रहे हैं जो मुझे जाना पड़ रहा है इधर उधर। चलो पता नहीं मुझे क्या पूछना था। हाँ, ये माउथ से लेकर एनस तक ये सारी चीज़ें कौन सी लेयर से बनी है?
फिर मीजो। अंदर अंदर एंडो से, ये पता है आगे चल के इसका फ्यूचर थोड़ा माइंड में रख लें। ये जो एंडोडर्म है ना, एंडोडर्म, ये देखें, ये एंडोडर्म ऐसे कर्व का बनाएगी, ये कर्व बनाएगी, ये ऐसे है ना, ये ऐसे कर्व बना के ऐसे हो जाएगी गोल। ये आपका मुंह से लेकर ये सारा एलिमेंट्री कैनाल इस डक्ट से बनेगा, ये डक्ट बनेगी ऊपर ऊपर से, यहाँ पे जो है यहाँ से एनस बनेगी, एनस बनेगी, और अगली जो एंड होगी वहां पे माउथ बनेगा। तो कोई एनिमल होते हैं जिसमें पहले माउथ बनता है तो क्या कहते हैं उनको? प्रोटोस्टोम। और पहले एनस बनती है तो ड्यूट्रोस्टोम। अभी मुझे एनिमल किंगडम में लेके जा रहे हैं आप, चलो मूविंग टू आगे। भाई भूल जाएं हमने अभी क्या बातें की, वापस लेकर आए मुझे। कहाँ पे थे हम? दस मिनट और लेने हैं। किसका पीरियड है? ठीक है, दस मिनट लेंगे आज, आज कंपलसरी है दस मिनट और लेना। सुने भाई, मैं कहाँ पे था, मैं कहाँ पे था, क्या बनी? मीजोडर्म बन रही है। मीजोडर्म का कौन सा पार्ट बना? Right and left. Right mesoderm के कितने पार्ट हैं? तीन, पीछे नीचे वाला, बीच वाला, आगे वाला। आगे वाला थोड़ा ऊपर बढ़ेगा, आगे इसका रोल पढ़ाऊंगा मैं एपीमेयर का। नहीं होंगे, सेपरेट लेयर है, आपस में कनेक्ट नहीं होंगे। आगे बताऊंगा कि ये क्या करेंगी, वहां पे काम अभी बनी है ना, अभी मैं कैसे बताऊं कि ये क्या करेंगी, कुल मिला के पढ़ाऊंगा। अभी यहाँ पे बनाऊं कि मीजोडर्म से कौन से आर्गन बनेंगे, कैसे बनेंगे, ऑर्गेनोजेनेसिस। अभी मैं तीनों लेयर कंप्लीट करूंगा। मुझे इत्मीनान से सुनने की कोशिश करें, मुझे छोड़ दें जैसे मैं पढ़ा रहा हूं। सुने भाई, अब कुछ सेल ऐसे हैं, कुछ सेल ऐसे हैं जो अभी माइग्रेट करके आ रहे हैं, अभी मीजोडर्म कंप्लीट नहीं हुई। तो एक ऐसा ग्रुप होगा सेल्स का जो बीच में आके ऐसे ऐसे कॉर्ड बनाएगा, ठीक है, बीच में। ये भी मीजोडर्म का ऐसा है, इसको हम नाम देंगे नोटोकार्ड, और ये पेयर में नहीं होगा, ये एक ही होगा। तो नोटोकार्ड और राइट एंड लेफ्ट मीजोडर्म, ये दोनों को मिला के हम कह रहे हैं ये मीजोडर्म है, ठीक है। अब नोटोकार्ड बनने के बाद ये जो ग्रूव है ऑलमोस्ट सीधा हो गया है। क्यों? गिरने वाले गिर गए, जो नहीं गिरने वाले वो remain the part of एपीब्लास्ट। एपीब्लास्ट मतलब मीजोडर्म बन गई। क्या क्या बना मीजोडर्म से? राइट एंड लेफ्ट मीजोडर्म और नोटोकार्ड। अभी थोड़ा सा इंडिकेट करता हूं कि नोटोकार्ड से वर्टिब्रल कॉलम बनेगा, नोटोकार्ड से वर्टिब्रल कॉलम बनेगा, इस वर्टिब्रल कॉलम में नर्वस सिस्टम बनेगा। नर्वस सिस्टम का कौन सा हिस्सा नोटोकार्ड के अंदर जाएगा? वर्टिब्रल कॉलम के अंदर स्पाइनल कॉर्ड ग्रो करता जाएगा। और ऊपर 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 हेंसन नोड कहाँ है? आगे पीछे? यहां पे तो पीछे है, पीछे। माउथ भी कहां से बना था? पीछे। तो खोपड़ी भी कहां पे बननी चाहिए? हेंसन नोड कहां पे है? तो पीछे जो हेंसन नोड है वहां से, वहां से अब स्टार्ट करते हैं एक्टोडर्म का कॉन्सेप्ट। मीजोडर्म बनने के बाद जो एपीब्लास्ट है, नाउ कॉल्ड एज, नाउ इसको काट लें, ये ब्लैक कलर काट लें, कुछ भी नहीं है ये, ठीक है, ये ब्लैक कलर काट लें, ये आपकी मीजोडर्म बन गई। अभी ये जो बनी है स्ट्रक्चर एपीब्लास्ट रिमेन है, इस रिमेन एपीब्लास्ट को हम क्या कहेंगे? एक्टोडर्म। कितनी लेयर हो गई? एक ये वाली एंडोडर्म और दूसरी ये वाली, which comprises of right and left pairs and notochord, ठीक है। और राइट और लेफ्ट पार्ट एपीमेयर, मीजोमेयर, हाइपोमेयर पे मुश्तमिल है, इनके रोल पढ़ेंगे, इनके, इनसे क्या बनेंगे। इसका थोड़ा हमने पढ़ लिया है कि इससे वर्टिब्रल कॉलम बनेगा। क्या ये, ये कैसा व्यू है? फ्रंट व्यू आपको दिख रहा है या साइड व्यू दिख रहा है? फ्रंट व्यू, इसलिए ये गोल छल्ले टाइप नजर आ रहा है। अगर इसको मैं ऐसे उठा के या ऐसे उठा के दिखाऊं तो ये ऐसे कॉर्ड है, इसीलिए इसको नर्व कॉर्ड, ये लंबा सा है, पीछे तक है। कहां तक? यहां से इसकी लेंथ यहां से स्टार्ट है यहां तक। प्रिमिटिव नोड बड़ा था ना, प्रिमिटिव स्ट्रीक, तो ये, ये सारी चीजें, क्या ये भी ऐसी लेयर है? नहीं, ये भी अगर उठा के देखें तो ऐसा ये पर्दा है मीजोडर्म आपको ऐसे दिख रही है, एंडोडर्म भी आपको ऐसे दिख रही है। अगर इसको ऐसे उठा के देखेंगे, कपड़े के पर्दे होते हैं ना, जैसे वो बंधा हुआ होता है, लपेटा होता है एक दूसरे के ऊपर, तो ऐसे एंडोडर्म के ऊपर, मेसोडर्म के ऊपर अब ये एक्टोडर्म, तीन पर्दे हैं। ठीक हो गया। अच्छा, ये जो एक्टोडर्म है इसका ये फ्रंट वाला पोर्शन इसने क्या किया, कौन से लेयर बनाए, इसने कौन सी खिदमत की? प्रिमिटिव स्ट्रीक, प्रिमिटिव ग्रूव बन के एंडोडर्म और मीजोडर्म बनाई इसने। हेंसन नोड ने कुछ नहीं बनाया अभी तक, अब उसकी बारी है, अब उसकी बारी है। अब सुने, एक्टोडर्म क्या करेगी? एक्टोडर्म बनाएगी आपकी सी एन एस को और बाकी स्किन के अलावा आउटर जो सारे पार्ट हैं उनको। अब सुने, अब सुने, बात यूं है कि भाई थोड़ा इत्मीनान रख लें कि बात इजी है। सुने, यहां पे, यहां पे बनेगा न्यूरल ट्यूब। न्यूरल ट्यूब का मतलब क्या है? न्यूरॉन का ट्यूब, जैसे नोटोकार्ड है, कार्ड बड़ा है ना, तो न्यूरॉन का ट्यूब बनेगा। ये न्यूरॉन का ट्यूब आगे चल के ये ऐसा व्यू नजर आ रहा है न्यूरॉन के ट्यूब का। इसका अगर ऐसे दिखाऊं तो ये बड़ा है, तो ये जो पीछे वाला इसका हिस्सा है यहाँ पे खोपड़ी बनेगी, ये मोटा हो जाएगा, और ये नीचे वाला सारे का सारा स्पाइनल कॉर्ड, और ये अंदर चला जाएगा किसके? वर्टिब्रल कॉलम में। नोटोकार्ड से वर्टिब्रल कॉलम बनेगा और नोटोकार्ड के अंदर न्यूरल ट्यूब भागता जाएगा, स्पाइनल कॉर्ड बनाता जाएगा लंबर वर्टिब्री तक, और ऊपर जो हिस्सा बचेगा यानी पीछे वाला वो ब्रेन कहलाएगा। ये शॉर्ट ओवरव्यू है खोपड़ी के बनने का। अब इसको topic wise, detail wise, series wise explain करूं तो ये ट्यूब आया कहां से भाई? जैसे एंडोडर्म सेल माइग्रेट करके आए, मीजोडर्म भी एपिब्लास्ट से माइग्रेट करके आई। यहाँ पे लग रहा है, क्या लग रहा है कि हेंसन नोड से सेल माइग्रेट करके आएंगे और ट्यूब बनाएंगे, क्योंकि मैंने क्या बताया कि हेंसन नोड का क्या काम है? खोपड़ी बनाना। प्रिमिटिव स्ट्रीक का क्या काम था? एंडोडर्म और मीजोडर्म बनाना, प्रिमिटिव ग्रूव करके माइग्रेट करके। समझ आ रही है ना? अभी, अभी जो खोपड़ी बनेगी वो कैसे बनेगी सुने, माइग्रेट नहीं होंगे सेल एक एक होकर, जैसे एंडोडर्म और मीजोडर्म में हुआ था। यहां पे क्या होगा, जैसे सेल मेम्ब्रेन नहीं करती है एंडोसाइटोसिस, कैसे करती है सेल मेम्ब्रेन? एक्सो और एक्टोसाइटोसिस कैसे करती है? ये सेल मेम्ब्रेन है, किसी चीज को बाहर निकालती है तो बाहर क्या बनाती है? फोल्ड, फोल्ड बनाती है, और आपस में मिलके आपस में बाकी मिल जाती है, इस फोल्ड को बाहर भेज देती है, और अंदर भी कैसे चीजों को लेती है इंगल्फ करके। तो भाई सिंपल चीज ये है, सिंपल चीज ये है कि ये आपकी है कौन सी? एक्टोडर्म, ये आपकी है एंडोडर्म, और ये आपकी है कौन सी? मीजोडर्म, ठीक है। ये मीजोडर्म, ये कौन सा स्ट्रक्चर है? नोटोकार्ड। सुने भाई, ये मैं बनाया है मैंने ये स्ट्रक्चर हेंसन नोड। क्या बनाया है मैंने ये? हेंसन नोड। वो चीज दिखा रहा हूं अभी, कैसे इसको बहुत उल्टा किया है, ऐसे ये वाला हिस्सा दिखा रहा हूं। ये प्रिमिटिव स्ट्रीक, प्रिमिटिव ग्रूव का कंसेप्ट गया, या इसको समझ लें यहां से अभी काटा है हमने, हेंसन नोड नजर आ रहा है आपको, समझ आ रही है, भेजे में जा रही है ना। तो ये हेंसन नोड मोटा हिस्सा है, ये मैंने हेंसन नोड बनाया है। अभी हेंसन नोड डिवीजन करेगा, डिवीजन करेगा। नाओ ये जो हेंसन नोट है, प्लेट टाइप है ना, इसको हम कहेंगे neural plate. Now neural plate, Hensen node को न्यूरल प्लेट कब कहेंगे? मीजोडर्म बनने के पहले या मीजोडर्म बनने के बाद? ड्यूरिंग इपीब्लास्ट या इपीब्लास्ट की मेहनत करने के बाद। इपीब्लास्ट की मेहनत का मतलब है इपीब्लास्ट बेचारी ने एंडोडर्म भी बना दी, मीजो भी बना दी, अब जो रिमेनिंग इपीब्लास्ट है नाउ कॉल्ड एक्टोडर्म और Hensen node is called as neuron बनाने वाली प्लेट। समझ आ रही है? ओके, तो भाई न्यूरल प्लेट जो है ये ग्रो करेगी, डिवीजन करेगी, तो न्यूरल प्लेट ऐसे नीचे गिरेगी। देखें ये सेल ऐसे नीचे आएंगे जैसे प्रिमिटिव ग्रूव बन रहा था। अब इसको न्यूरल ग्रूव कहेंगे या प्रिमिटिव ग्रूव कहेंगे? तो न्यूरल प्लेट से न्यूरल, वही बात हो रही है, वैसे ही माइग्रेशन टाइप, मगर एक एक सेल माइग्रेट करके नहीं आएगा। यहाँ पे, यहाँ पे ये जो छला बन रहा है, ये जो फोल्ड बन रहा है, खड्डा बन रहा है, ये मेम्ब्रेन और नीचे आएगी, ठीक है, ये और नीचे आएगी और ये आपस में क्या कर जाएंगी, ये जुड़ जाएंगी। गौर से सुने भाई, देखें ये मेम्ब्रेन आपस में ऐसे जुड़ जाएगी, ऐसे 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 कुछ किस्सा हो जाएगा। बात समझ आ रही है? ये सेपरेट हो जाएगा ये और ये आपस में। देखें अगर ये रस्सी है, ये वायर है मेरे पास, सिंपल कॉन्सेप्ट है, सुने, ये मेरे पास वायर है, ये कौन सा हिस्सा है? न्यूरल प्लेट, वायर नहीं है, न्यूरल प्लेट है। ये बाकी साइड वाली एक्टोडर्म है, ये बाकी साइड वाली ये क्या है? न्यूरल प्लेट। न्यूरल प्लेट ने यू ग्रूव बनाया है, न्यूरल ग्रूव, ये आपस में जुड़ गया, जुड़ गया, आपस ऊपर वाली मेम्ब्रेन आपस में जुड़ गई, ये न्यूरल ग्रूव यहां से इसको काटें, ये सेपरेट एक छला बन गया है। नाउ ये छला इज कॉल्ड एज, नाउ ये छला इज कॉल्ड एज न्यूरल ट्यूब। ये न्यूरल प्लेट, ये न्यूरल ग्रूव जुड़ गया, जुड़ने के बाद ये जो ये है ये सेपरेट हो गया, तो न्यूरल प्लेट से न्यूरल ग्रूव अगर ये मिल गया और सेपरेट हो गया तो अब इसको ग्रूव कहेंगे क्या? ऊपर बनेगा या नीचे टुवर्ड्स द नोटोकार्ड है एक्टोडर्म का ऐसा, मगर नीचे आएगा, पार्ट एक्टोडर्म का ही कहेंगे इसको। तो भाई moving to the next slide कि ये आपका बन गया मीजोडर्म, ये आपका मीजो, ये एंडो, ये क्या है नोटोकार्ड, और ये यहां से बना है न्यूरल ट्यूब। अब ये न्यूरल ट्यूब अगली अगली इसकी, इसको अगर मैं ऐसे बनाऊं ऐसे, बना सकता हूं ना ऐसे। ये कौन सा व्यू है? फ्रंट व्यू, और ये साइड व्यू। तो ये पिछला हिस्सा, ये आगे आपका नजर आ रहा है आपको ये हिस्सा, तो ये हिस्सा नीचे वाला, ये नीचे वाला हिस्सा किस में जाएगा? ये नोटोकॉर्ड में जाएगा, तो ये स्पाइनल कॉर्ड होगा, और ये ऊपर वाला थोड़ा फैल जाएगा जिसको हम कहेंगे खोपड़ी। ठीक है, तो भाई हमने पढ़ लिया आज गैस्ट्रूला, गैस्ट्रुलेशन, तीन लेयर, तीन लेयर। अच्छा, न्यूरल ट्यूब के बाद जो ये रिमेनिंग लेयर बनी है ये क्या है? रिमेनिंग एक्टोडर्म है। इससे क्या बनेगा? इससे क्या बनेगा? इससे तो खोपड़ी बनी, इससे स्किन वगैरह बनेगी, बाकी दीगर पार्ट बनेंगे। चलो we will discuss in detail tomorrow, it's too much enough for today.